मामा, ये शुगर पानी में हल नहीं हो रही। बेटा, आपने आइस क्यूब्स अभी नहीं डालने थे, इसकी वजह से शुगर पानी में हल नहीं हो रही। आइस क्यूब्स की वजह से? वो क्यों? क्योंकि पानी का टेम्परेचर कम हो जाने से शुगर की solubility कम हो जाती है। वो कैसे? मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट के जरिए समझाती हूँ। एक बीकर में 100 ग्राम्स पानी लें और कमरे के टेम्परेचर पर सोडियम क्लोराइड यानी खुर्दनी नमक की कुछ मिकदार हल करते हैं तो ये पानी में हल हो जाता है। अब हम इसमें मजीद नमक डालकर इसको हल करते हैं तो हम देखते हैं कि मजीद नमक पानी में हल नहीं हो रहा। इसका मतलब है कि कमरे के टेम्परेचर पर सोडियम क्लोराइड का सेरशुदा सोल्यूशन तैयार है। अब हम सोल्यूशन को स्पिरिट लैम्प पर गर्म करते हैं। अब इसमें मजीद नमक मिलाकर अच्छी तरह हिलाएं तो हम देखेंगे कि इस गर्म सोल्यूशन में सोल्यूट की मजीद मिकदार हल हो जाती है। किसी सोल्यूट की वो मिकदार जो खास टेम्परेचर पर 100 ग्राम सॉल्वेंट में हल होकर सेरशुदा सोल्यूशन बनाए, इस टेम्परेचर पर इसकी solubility कहलाती है। कमरे के टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस पर 100 ग्राम्स पानी में कॉपर सल्फेट के 24 ग्राम हल हो जाते हैं, जबकि 60 डिग्री सेल्सियस पर सेरशुदा सोल्यूशन बनाने के लिए कॉपर सल्फेट के 60 ग्राम हल होंगे। इसका मतलब है कि कॉपर सल्फेट की solubility 25 डिग्रीज पर 24 ग्राम और 60 डिग्रीज पर 60 ग्राम है। इससे हम ये नतीजा अखज़ करते हैं कि टेम्परेचर में इजाफे से किसी सोल्यूट की solubility में इजाफा हो जाता है और गैसों की माया सॉल्वेंट में solubility टेम्परेचर बढ़ाने से कम हो जाती है। हम कई टाइप्स के सॉल्यूशंस इस्तेमाल करते हैं। Carbonated water, carbon dioxide gas और दूसरी अशिया का पानी में सॉल्यूशन है। बंद कैन में गैस के बबल्स बाहर नहीं निकल सकते, इससे प्रेशर बनता है। जब हम कैन को खोलते हैं तो गैस तेजी से बाहर निकलती है। हम अपने घरों में सकंजबीन और चाय इस्तेमाल करते हैं, ये भी सॉल्यूशंस हैं। हवा मुख्तलिफ गैसों का सॉल्यूशन है। हम इस सॉल्यूशन में सांस लेते हैं। कार्बन और आयरन के मिलने से स्टील बनता है, जो मेल्ट होने पर एक सॉल्यूशन बनाता है। दो या दो से ज्यादा धातुओं का मिक्सचर एलॉय कहलाता है। समंदर में नमक और दूसरी मादनियात पानी में हल हो जाती हैं, इसीलिए समुद्री पानी भी एक सॉल्यूशन है। Thank you मामा, मुझे सॉल्यूशन और solubility का अच्छी तरह पता चल गया है।